नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने करंट हेवन के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि हम लोग आज तीसरा लेक्चर कर रहे हैं आपके साइंस का, deled fourth semester का। <clears throat> तो इसमें हमें कोई दुविधा नहीं हुई होगी पिछले जो हमने प्रीवियस क्वेश्चन किए हैं। तो ये पवन सीरीज का सीरीज है, पहले आपको मतलब पूरे के पूरे क्वेश्चन हैं। आपको मैं इतना विश्वास दिला देता हूँ कि आपको क्वेश्चन मात्र रटाने भर का दायित्व तो नहीं मेरे पास, मेरे मैं इतना तक कर दूंगा कि आपको उस क्वेश्चन के सराउंडिंग में जितने भी प्रश्न बनते हैं सब कुछ बताने वाला हूँ। और इतना मैं विश्वास दिलाता हूँ, अगर आप इस चैनल पे बने हैं तो आप मैथमेटिक्स के और प्लस साइंस के प्लस जितने भी मैं, और इसके बाद जैसे ही दो दिन और आएगा यह आपका साइंस का क्लास आज और एक और नेक्स्ट डे, इसके बाद मैं इंग्लिश स्टार्ट करूंगा, इंग्लिश के बाद मैं सामाजिक अध्ययन स्टार्ट करूंगा। इससे बेहतर अगर कोई दे रहा है तो आप वहाँ पे पढ़िए बहुत अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन इससे ज़्यादा प्रश्न, इससे बहुत ही आ, कहते हैं ना डीपली प्रश्न नहीं पूछा जाता इसका एग्जाम में डीएलएड के। लेकिन हाँ, मैं आपको एक तरह से एक और प्रॉमिस करूँगा, जितने भी क्लास मैं सुपर टेट और केवीएस आने वाले शिक्षक भर्ती के लिए ले लूँगा और ले भी रहा हूँ, सुबह एक सात बजे आता है, उसको आप फॉलो करना चाहते हैं तो फॉलो करिए सामाजिक अध्ययन का। अन्यथा कंडीशन में और भी क्लासेस मैं लूँगा ना, तो उसमें सामाजिक अध्ययन सॉरी बायोलॉजी बहुत अच्छे से मैं पढ़ाने का पूरा प्रयास करूँगा। ठीक है, चलिए <clears throat> स्टार्ट कर लेते हैं आज का पहला क्वेश्चन। जैव विकास से संबंधित तीन वैज्ञानिकों के नाम लिखिए। भाई देखिए, अब यहाँ पर आपको पता है जैव विकास से संबंधित बहुत सारे वैज्ञानिक हैं, लेकिन आपको तीन लिखने हैं तो तीनों ने आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है। चार्ल्स डार्विन, लैमार्कवाद आपने बहुत अच्छे से पढ़ा है, लैमार्क के बारे में लिख दीजिए, और ह्यूगो डिवरीज। ये तीन वैज्ञानिक बहुत ही महान जाने जाते हैं भाई जैव विकास के फील्ड में, तो आप इसको लिख देंगे। नेक्स्ट देखिएगा प्रश्न, जैव विकास के प्रमाण क्या हैं? तो जैव विकास के प्रमाण क्या हो सकते हैं आपको पता है? जैव विकास के प्रमाण का मतलब कि जंतु और पौधे, मतलब पारिस्थितिकी तंत्र एक होना चाहिए, उसका तुलनात्मक शरीर रचना, जैसे कि आपके आज की स्थिति में और आपके पीढ़ी की स्थिति में, जो पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी, जैसे हम लोग कहा जाता है कि हम लोग का जो आ, आ, पूरा का पूरा शरीर, मतलब कि मानव जन्म मिला हुआ है बंदर से मिला है, लेकिन किस बंदर से मिला है? कपि नाम के बंदर से, कपि बोला जाता था उसे। और कह लीजिए उस बंदर का एक तरह से वैरायटी भालू के श्रेणी में आया करती थी। वो धीरे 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 अपने आप को विकास करता चला गया, लेकिन यह प्रक्रिया एक दिन में नहीं हुआ था, ना ही एक महीने में हुआ था, ना ही एक साल में हुआ था, यह लगभग लाखों साल चली थी, है ना, समझ रहे हैं ना। तो इस प्रकार से हमने तुलना किया था अपनी पीढ़ियों के बीच में, तब जाके आज हम मानव हैं और वो बंदर की श्रेणी में ही बंदर, कुछ बंदर ही रह गए, तो याद रखेंगे भाई। इसके बाद शरीर क्रिया विज्ञान, बिल्कुल शरीर क्रिया विज्ञान का मतलब हो गया बायोलॉजी एक तरह समझिएगा, मतलब कि आपके शरीर में भी तो कुछ चेंजेज आए भाई। पहले आप आपके फेस पे बाल हुआ करते थे, अब फेस के बाल का कोई यूज नहीं था, उस इस वजह से धीरे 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 वह खत्म हो गया। अब भाई दाढ़ी मूछ मत समझ जाना, मैं आ जाऊँ दाढ़ी मूछ बन के तो कभी पहचानो ही नहीं, बोल दो कपी आ गया कपी आ गया, तो ऐसी बात नहीं है। कपी का मतलब कि उसके पूरे आंख वगैरह दिखते ही नहीं थे, बिल्कुल ऐसे बाल हटाओ तो जैसे कि अगर देखते होगे कभी हरर हेरर मूवी में जो कि भूत वाला मूवी आती है, तो उसमें आप देखते होंगे कभी कभी जो महिला वर्ग होती हैं तो वो अपने बाल को आगे ऐसे करी करी रहती हैं, तो बाल हटाओ तो उनकी आँख ही सिर्फ दिखती थी। तो इस प्रकार से पहले कभी हुआ करते थे। उनके पास बहुत आपको पता है पूंछ भी हुआ करते थे। ये धीरे धीरे क्या हुआ, शरीर क्रिया विज्ञान हुआ, मतलब शरीर की ऐसी संरचनाएँ जो हमें कभी हमें प्रयोग हमारे प्रयोग में नहीं आती थी, वो धीरे धीरे हम उनका प्रयोग करना बंद कर देते हैं, तो वो विलुप्त हो गई। ठीक है, यह भी सही है। अनुवांशिकी, बिल्कुल लैमार्क ने इसी बात पे आ, कहा था ना कि अनुवांशिकी लक्षण होने चाहिए, मतलब उसके जीन में परिवर्तन हो जाने चाहिए। इतना मानव में परिवर्तन हो जाए कि उसके जीन में परिवर्तन हो जाए, तो आने वाली पीढ़ी भी बिल्कुल भी परिवर्तित ही नजर आएगी हमको। नेक्स्ट, जैव विकास क्या है? जैव विकास क्या है? एक धीरे धीरे विकास का क्रम है भाई, जो कि क्रमिक परिवर्तन है, सालों साल चलता है। उसके बाद एक उच्च कोटि, मतलब एक तरह से एक हमको उसका अलग ही रूप दिखाई देता है, जो कि पिछले पीढ़ी <coughs> सॉरी पिछले पीढ़ियों से अपने और आज की पीढ़ियों में बहुत काफ़ी चेंजेज होते हैं, बदलाव जो देखने को मिलते हैं, वही हमारा क्या है, जैव विकास है, जिसको किसने कहा था, लैमार्कवाद ने कहा था बेटा, लैमार्क ने कहा था। लैमार्क ने बाद में लैमार्क का विरोध भी करते हैं डार्विन, लेकिन फिर से लैमार्क का कहना था कि जीन में परिवर्तन जब तक नहीं हो जाएगा तब तक उसके पूरे आने वाले पीढ़ी में परिवर्तन नहीं देखने को मिलेगा, ये बात बोले थे। ठीक है, अब आइए नेक्स्ट, नव डार्विनवाद क्या है भाई? नव डार्विनवाद ने क्या कहा था? नौ, इसमें देखिए क्या लिखा हुआ, आप पढ़ लीजिए एक बार। नव डार्विनवाद के अनुसार नई जातियों की उत्पत्ति पुरानी जातियों पुरानी जातियों के जीन्स में परिवर्तन के कारण होती है। इसमें पुरानी जाति से नई जाति के विकास में कई कारक कार्य करते हैं। सही बात इन्होंने बोला। इनका इनके द्वारा ही दबाव बनाने पर ही जो लैमार्क थे वह इस बात की पुष्टि किए थे कि हाँ, केवल और केवल हमें अपने किसी भी शारीरिक भाग का अगर उपयोग नहीं कर रहे हैं, यूज नहीं कर रहे हैं, उसका उसका हम लोग हेल्प नहीं ले रहे हैं, तो वह नष्ट, वह खत्म हो जाने पर हम ऐसा नहीं कह सकते कि हमारे आने वाले पीढ़ी में वह चीज़ खत्म हो जाएगा। जैसे महिलाएँ जब नाक कान छिदवाती हैं तो उनके बच्चे क्या नाक कान छिदे हुए पैदा होते हैं? और यह आज से नहीं, यह पीढ़ी दर पीढ़ी, राजा महाराजा कई साल, आप देख लो सिंधु घाटी सभ्यता, वैदिक सभ्यता देख लो अपना, नौ पूरा पाषाण, मतलब कि तब से वो लोग छिदवाती आ रही हैं, तब क्या बच्चे तो ऐसा नहीं हुए? तो इसका मतलब तो ये तो कदापि नहीं है कि शारीरिक परिवर्तन के कारण ही केवल हमारे बच्चे यानी कि आने वाली पीढ़ी में कुछ चेंजेज होंगे। यानी कि जाहिर सी बात है जो हमारा क्रोमोसोम्स है, मनुष्य मनुष्य में तेईस जोड़े क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं, यानी कि छियालीस क्रोमोसोम्स पाए जाते हैं। तो जो बाईस क्रोमोसोम्स क्रोमोसोम्स होते हैं फीमेल और मेल के बिल्कुल सेम होते हैं, यक्स एक्स और एक्स वाई होते हैं, तो बिल्कुल सेम सेम होंगे। लेकिन जो यक्स वाला जो एक महिला का होता है और एक वाई वाला जो पुरुष का होता है, उसी में कुछ ऐसे चेंजेस हमको हो जाए, जेनेटिक्स चेंजेस हो जाए, इस <coughs> परिवर्तन हो जाए, तो वह चीज़ें हमको आगे वाले पीढ़ी में देखने को मिल जाए। तो इस प्रकार के परिवर्तन अगर होते हैं तो उसे हम कहते हैं नवडार्विनवाद। और हमारे जाति में, हमारे मतलब कि पूर्वजों में, जात का मतलब भाई मानव जाति समझिएगा, जाति मतलब किसी एक वर्ग की बात नहीं हो रही है।
जात मतलब भाई हम लोग मानव हैं, सिर्फ मानव की बात यहाँ पे कर रहे हैं, बस इतना समझ लेना, हम लोग भेड़ बकरी नहीं हैं। तो हम मानव की बात करते हैं, भेड़ बकरियों में भी चेंजेज होते हैं। क्लोनिंग आपने सुना था, सबसे पहले क्लोनिंग किसके हुआ था, कौन बता देगा, उसका नाम बता सकता है? भेड़ का नाम क्या था जिसमें सबसे बड़ी क्लोनिंग कराई गई थी? क्लोनिंग समझ रहे हो, मतलब कि, अ, कोई एक स-, विदेशी, अ, भेड़ लाकर और अपने देश के भेड़ से क्लोनिंग कराया गया था, तो एक नया रूप में भेड़ पैदा हुआ था, उसका नाम क्या था बता सकता है कोई? उस बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में। तो ये नव डार्विनवाद था, समझ गए, मतलब कि हमारे जीन्स में परिवर्तन होना। नेक्स्ट देखिएगा प्रश्न, किस सिद्धांत के कारण ह्यूगो डी व्रीज का नाम प्रसिद्ध है? भाई किस सिद्धांत के कारण ह्यूगो डी व्रीज ने, अ, ब्रिज का नाम प्रसिद्ध है? तो बताएंगे उत्परिवर्तनवाद प्रस्तुत किए थे। अब बस इतना एक लाइन में लिखेंगे, बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के भी नहीं लिखना है कि एग्जामिनर परेशान हो जाए, ठीक है। सबसे बड़ी चीज़ यही होती है बच्चों में कि बच्चे न जानते हैं जब किसी चीज़ को तो उसको घुमाने फिराने लगते हैं, घुमाने फिराने लगते हैं तो हमारे जैसे कोई एग्जामिनर मिल जाएगा तो काट पीट देता है, एक आध नंबर दे देगा, दो नंबर का है तो तीन नंबर में तब भी एक नंबर पाओगे आप। इस तरह से न किया करो भाई, डायरेक्ट आप लिखो ना, छोटे छोटे क्वेश्चन होते हैं एक नंबर में, उसमें आप फुल नंबर पाओगे, एक भी नंबर नहीं कटने वाला है, कॉपी भरो चाहे ना भरो, लेकिन जो छोटा क्वेश्चन है उसमें फुल नंबर लिखो, ठीक है। कोई कहता है मैं लैमार्कवाद पे बहुत लंबा चौड़ा लिख कर आया, उसको कहो भाई तुम लिख लो, तुम लिख लो ना, मैं चार ही लाइन लिखूंगा लेकिन सॉलिड लिखूंगा, जिससे एग्जामिनर का जो एक तरह से माइंडसेट हमारे कॉपी के प्रति ना, वह अट्रैक्शन पावर अपने आप आ जाएगा। लैमार्कवाद, लैमार्कवाद का प्रमुख उदाहरण किस जंतु के ऊपर था? भाई लैमार्कवाद ने किस पे दिया था? जिराफ पे तो दिया था, मैंने बताया था नहीं, गर्दन उसके ऊंचे हो गए थे पहले, जब घास, घास वगैरह, घास हो गए और प्लस घास फूस जो थे जब नीचे नहीं मिल रहे थे उसको, तो धीरे धीरे क्या हुआ, घास फूस खत्म हुआ, तो उनमें कुछ चेंजेस देखने को मिला। भाई हमें पता है कि हर जाति, हर प्राणी, हर प्राणी, हर वर्ग, चाहे जंतु वर्ग हो चाहे मानव वर्ग हो, अपने से आगे बढ़ने के लिए एक दूसरे में होड़ मची होती है आगे बढ़ने के लिए, कि मानव जाति अगर उस समय अगर नहीं होड़ मचाया होता या फिर जिराफ अगर उस समय अपने आप में गर्दन नहीं उ-, उचक उचक के खाता ऊपर वाले पत्ते को, तो जिराफ कभी हमको देखने को ना मिलते। यानी कि उन्होंने क्या किया, संघर्ष किया। तो याद रखना, बिना संघर्ष के ना कुछ हासिल होने वाला है ना पीढ़ी। देख लो इतना बड़ा उस जिराफ ने संघर्ष कर दिया कि उसकी पीढ़ी ही पूरी चेंज हो गई, उसके जीन्स में चेंजेज आने लगे, क्योंकि भाई उसको ज़मीन पे जब खाने पीने को नहीं मिले तो अपना गर्दन ऊपर ऊपर उचकाने लगा। तो आज देखो जिराफ जिंदा है। तो इस वजह से बिना संघर्ष के कोई आगे नहीं जाता है और बिना संघर्ष के कोई विजयी नहीं होता। इससे हमको सीखने को एक मिल जाता है कोई एक हमारी नैतिकता। तो यहाँ पे याद रखना, जो लैमार्कवाद थे किस पे प्रयोग किए थे, जिराफ पे प्रयोग किए थे, ठीक है। उत्परिवर्तनवाद से आप क्या समझते हैं भाई? उत्पर-, उत्परिवर्तनवाद से जो हॉलैंड के एक वनस्पति वैज्ञानिक थे ह्यूगो डिव्रीज, जिसका भी नाम हमने बताया था आपको, तो इन्होंने इवनिंग प्रीमोर्ज, अ, प्रीमरोज के पौधों की अन्य, देखिए भाई इसका पौधे का नाम याद रख लेंगे, क्या नाम है, इवनिंग प्रीमरोज, प्रीमरोज भाई रख देता प्रेम रोज इसका नाम तो सही रहता थोड़ा सा, तो लेकिन इसका नाम क्या है, इवनिंग प्रीमरोज।
कि पौधे के अनेक अनेक पीढ़ियों का अध्ययन करते समय देखा कि पौधों में कुछ ऐसे पौधे भी होते हैं जो जनक पौधों से काफ़ी भिन्न हैं, इतने भिन्न कि उन्हें एक नई जाति के रूप में देखा जा सकता था। मतलब एक जाति का मतलब कभी भी हमें मत समझना कि कोई एक आ, मतलब कि एक तरह से कह लीजिए कि कोई एक बहुत अमीर वर्ग है ना, कोई एक गरीब वर्ग, कोई एससी, कोई एसटी, यह वर्ग मत समझ लेना कभी। मैं बता देता हूँ पहले, जात का मतलब एक मानव जाति, एक पीढ़ी की बात होती है बेटा, इस तरह समझना। इतने भिन्न थे कि नई जाति के रूप में देखा जा सकता है। लंबी अवधि तक इस प्रकार के अध्ययन के बाद ह्यूगो डिव्रीज ने पाया 1901 में कि परिवर्तन का सिद्धांत प्रस्तुत किया। ये चीज़ें दिमाग में रख लेना कि एक ही में, जैसे कि मैं कह लूँ कि आप लाल फूल एक टोकरी में भरते जा रहे हो, लाल गुलाब वाला फूल एक टोकरी में भरते जा रहे हो, भरते जा रहे हो, तो उसमें से कोई एक ऐसा फूल हो जो कि अपना संरचना चेंज करने लगे, अपनी संरचना चेंज करने लगे। तो इस प्रकार से एक बार आपने पूरे फूल डाले उस बगीचे के, तो एक का संरचना चेंज था, फिर आपने डाला तो दो दो फूल ऐसे मिले, फिर तीन फूल मिले, फिर इस तरह धीरे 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 करते करते वो संघर्ष करते गए और उनका फ्लावर का कलर ही चेंज हो गया। हो सकता है मौसम के परिवर्तन के कारण ऐसा होता हो, मतलब समझ रहे हो ना। अब आप खुद देख लो, जो गौरैया है, जो स्पैरो है, और बहुत सारे ऐसे आ, मिल जाएँगे पशु पक्षी आपको, वो अपना आपके आसपास जो भटकते थे बचपन में, आप कभी देखते थे कि घर में आके स्पैरो ने जो मिट्टी का घर होता था उसमें खोता लगा देती थी, अपना घोंसला बना लेती थी, लेकिन अब नहीं दिखता है। इसका कारण क्या है? क्योंकि वो अपने आप में संघर्ष नहीं कर पाई इस वातावरण में सर्वाइव करने के लिए, इस वजह से उसकी अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा धीरे धीरे। तो इस तरह से चीज़ें होंगी, अगर जो संघर्ष करेगा वही विजय होगा, वही लास्ट तक बना रहेगा, वही राजा बनेगा। यह चीज़ें यानी कि एक होड़ मची है, चाहे मानव जाति को ले लो, चाहे आज का आप अपनी लाइफ को ही क्यों न ले लो। तो इस प्रकार के परिवर्तनवाद को किसने बताया था? ह्यूगो डिव्रीज ने बताया था। <coughs> नई जातियों के उद्भव के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया? नई जातियों के, भाई इसको किसने किया था? नई जाति बनाने, मतलब नए रूप में, जैसे कि लाल फूल था तो वह ब्लैक ब्लैक फूल होने लगा, भाई गुलाब का फूल ब्लैक भी आता है, है ना, तो ब्लैक ब्लैक फ्लावर आने लगे, तो वो ह्यूगो डिव्रीज ने बताया था, प्रतिपादित किया था इसको। तो याद रखेंगे नए जातियों के उद्भव के बारे में किसने बताया था? ह्यूगो डिव्रीज ने बताया था बेटा। डार्विनवाद तथा नव डार्विनवाद के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? भाई डार्विनवाद हो चाहे नव डार्विनवाद हो, दोनों को अगर देखा जाए, जो डार्विनवाद है उसको चार्ल्स डार्विन ने और नव डार्विनवाद को जूलियस हैक्सल ने, हैक्सले बेटा। तो एक प्रकार से ये भी आपके जैव जैव प्रतिपादक के साइंटिस्ट हो गए, याद रख लेना ना। हमने बताया कौन कौन से, ह्यूगो डिव्रीज हो गया और प्लस बेटा आपका एक तरह से डार्विन हो गए, और प्लस आपके कौन से हो गया, लैमार्क हो गया, और एक ये हो गया जूलियस जूलियन हैक्सले, हैक्सले, याद रख लेंगे। डार्विन की आलोचना का आलोचना को दृष्टिगत कीजिए भाई, इनकी आलोचना किस प्रकार से किया गया था। डार्विन ने अवशोषी अंगों की उपस्थिति पर कोई विशेष ध्यान ही नहीं दिया इन्होंने, मतलब जैसे हमारे कान के बाल हो गए, नाक के बाल हो गए, है ना, तो इन सब का कोई कहीं भी यूज नहीं है बेटा, तो इस पर इन्होंने कहीं भी कभी प्रयोग नहीं किया, इनका आलोचना इस पे भी किया गया। और क्या किया गया, डार्विन में विभिन्नताओं की उत्पत्ति तथा कारणों पर कोई विशेष ध्यान नहीं था। इन्होंने जो एक तरह से विभिन्नताएँ हो रही हैं हमारे अंदर, जैसे कि हम जब आ, कान के बाल नहीं यूज किए तो अब देखो कान के बाल बाहर भी नहीं आते हैं धीरे धीरे। हमारे पूंछ थे पहले हमारे पूर्वजों के पास, तो अब देखो पूंछ धीरे धीरे खत्म हो गया, है ना। स्थान तो है पूंछ वाला बेटा, लेकिन वो चीज़ें पूंछ नहीं है हमारे पास। तो इसका मतलब क्या हुआ, इस बात पे इन्होंने ध्यान नहीं दिया कैस प्रकार से खत्म हुआ। आगे देखो क्या पढ़ो, समस्या इस बात की थी कि जिनकी वंशागति होती है वे एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में किस प्रकार पहुंचती है, यह भी इनकी क्या थी, सबसे बड़ी समस्या थी। इस बात को भी ये डिराइव नहीं कर पाए थे। तो याद रखना, क्योंकि जब मान लीजिए मैंने कोई खाना, मतलब इस प्रकार का मैंने डिश बनाया कुछ, अब उस डिश में, उस डिश को चार लोग खा गए आप लोग में से, तो किसी के मन में यह डाउट आया कि काश इस डिश में अगर ऐसा कुछ व्यंजन में मिला देता ना तो वो शायद और टेस्टी बन जाता, और इनका जो टेस्ट है, टेस्ट वाला स्वाद है उसको कोई खाता नहीं, फीका पड़ जाता। बस यही प्रक्रिया होती थी हमारे साइंटिस्टों में। शुरू जो करता था वो महान तो होता ही था। जैसे मेंडलीफ ने जब आवर्त सारणी बनाई तो मेंडलीफ का नाम आज भी आप सुनोगे, लेकिन उसका सबसे बढ़िया रूप किसने दिया, मोजले ने दिया। तो मोजले का भी नाम उनका शिष्य था, तो मोजले का भी नाम आया। लेकिन अगर मेंडलीफ ने आवर्त सारणी नहीं तैयार किया होता, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम्स नहीं आता, तो मोजले का नाम नहीं आता कहीं। तो समझ रहे हो ना ये चीज़ें, मतलब कि शुरुआत तो पहले करो ये चीज़ें। यही उत्परिवर्तनवाद है बेटा, इतना समझ लेना। उत्परिवर्तनवाद का मतलब शुरुआत ही एक है, ठीक है। नेक्स्ट देखना, खनिज क्या है भाई? खनिज आपके जो भू पर्पटी के नीचे बहुत सालों साल दब जाते हैं, अकार्बनिक और कार्बनिक पदार्थ हैं, तो वह यौगिकों, वह यौगिक और खनिज, मतलब उसे उसे यौगिक कहते हैं या फिर खनिज कहते हैं, ठीक है ना। यौगिक और आप मिश्रण में क्या अंतर है बेटा, कौन बता सकता है हमको, जरूर बताना। मिश्रण और यौगिक में देख या ध्यान रखना ना, मैं उस दोनों में अंतर बता देता हूँ। यौगिक का मतलब जैसे कि कार्बन, जैसे कि मान लीजिए हम ले लिए क्या, वाटर ले लिया, जैसे कि मान लीजिए हाइड्रोजन ले लिया, हाइड्रोजन और प्लस ऑक्सीजन हमने मिलाया बेटा, तो क्या मिला हमें, एच टू ओ मिलेगा, एच टू ओ मिलेगा। लेकिन अगर इन, अब एच टू ओ से अगर मुझे अलग करना हो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को, तो बड़ा मुश्किल काम है। जैसे मैंने एक हाइड्रोजन ले लिया, एक सी एल क्लोरीन ले लिया, इन दोनों को मिलाया तो एच सी एल मिला बेटा। एक हमें नया सा ए, क्या मिल गया, मतलब कि एक तरह से नया सा मुझे कोई एक आ, मतलब कि मान लीजिए कोई यौगिक मिल गया, इसे ही कहते हैं बेटा यौगिक, जिसे अब हम अलग नहीं कर सकते। जैसे आप दही बना लिए ना, दही बनाए तो दही बेटा क्या है, केमिकल रिएक्शन है, अब उसे हम अलग नहीं कर सकते, फिर से उससे दूध नहीं बना सकते, तो ये यौगिक की श्रेणी में आएगा, समझ गए ना। लेकिन अगर मैं कह दूँ ना, आप चाय से चीनी पा चीनी चाय पत्ती अलग कर दो, तो वो भी एक यौगिक के रूप में आएगा बेटा, क्योंकि आपने चीनी लिया था, दही मतलब एक तरह से दूध लिया था, पानी लिया था, फिर उसके बाद चाय पत्ती लिए थे, उसको मिला दिए, चाय बन गया, तो यौगिक बन गया है, अभी उसको अलग नहीं कर सकते। लेकिन अगर मैं कह दूँ ना, चावल ले लीजिए, चावल में थोड़े बहुत एक तरह से चीनी मिला दीजिए, चावल में चीनी या फिर गेहूँ में चावल मिला दीजिए, फिर आप देखते हो कंकड़ पत्थर बिन लेते हो उसी तरह से उसको भी बिन के अलग कर लोगे, है ना, तो उसे बिनोइंग प्रोसेस कहते हैं। बहुत सारे इस प्रकार के प्रोसेस होते हैं, तो उसे हम क्या कहते हैं, मिश्रण कहते हैं। ये भी आप में है, है ना, आगे मिलेगा अभी।
खनिज और यौगिक में अंतर क्या होता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखिए, नेक्स्ट नेक्स्ट प्रश्न, खनिज कहाँ पाए जाते हैं भाई? खनिज भूपर्पटी के नीचे पाए जाते हैं बेटा, समुद्र में पाए जाते हैं, भूपर्पटी भूपर्पटी में पाए जाते हैं, पृथ्वी तल पर पाए जाते हैं। याद रखना कई सारे हैं जो आप लिख सकते हो बेटा। अयस्क किसे कहते हैं, लिखिए आ गया भाई। अयस्क का मतलब कि निष्कर्षण होता है बेटा, जैसे धातु का निष्कर्षण अधिक मात्रा में सरलता एवं अधिक सॉरी कम लागत में हो जाता है, जिसे ओर या अयस्क कहते हैं, समझ गए ना। ऐसे खनिज जिनके जिनसे धातु का निष्कर्षण निष्कर्षण अधिक मात्रा में और सरलता से एवं कम लागत में हो जाता है, उसे अयस्क कहते हैं, है ना। ये चीज़ें ध्यान में रख लेना। देखना बेटा नेक्स्ट देखना, निम्न धातुओं के अयस्क का नामो नामोल्लेख कीजिए। भाई देखिए लोहा, लोहा का अयस्क क्या है, जैसे कि मान लीजिए हेमेटाइट है, हेमेटाइट कोई एक अयस्क है बेटा, तो इसमें बहुत सारे पदार्थ मिले होंगे। जैसे मैं बात बात कर लूँ हेमेटाइट का जो फार्मूला होता है क्या होता है, F E three O four होता है, F E three F E three O four होता है, यह होता है बेटा हेमेटाइट का फार्मूला। अब देखिए इसमें ऑक्सीजन भी है और आयरन भी है, हमें आयरन अलग करना है तो आयरन का क्या बोल दिया हम इसको, अयस्क बोल दिया हमने। तांबा, कॉपर का कॉपर पायराइट, इसमें कॉपर है तो इसमें कॉपर पायराइट हो गया बेटा। यह सोना, सोना क्या है, मुक्त अवस्था में पाया जाता है बेटा, ये चीज़ याद में रखना। एल्यूमिनियम क्या है, एल्यूमिनियम का अयस्क बॉक्साइट है, बहुत बार हमने बताया है। कैल्शियम का अयस्क क्या है, चूना पत्थर है। चूना पत्थर का फार्मूला क्या होता है बेटा, सी ए सी ओ थ्री होता है, कैल्शियम कार्बोनेट होता है। सी ए सी थ्री ओ की सी ए सी ओ थ्री को कार्बन मतलब कि चूना पत्थर तो कहते ही कहते हैं, और किस क्या कहते हैं इसे बेटा, इसे संगमरमर भी कहा जाता है, संगमरमर याद रखना बेटा, संगमरमर की वो दीवारें है ना, समझ रहे हो वो चीज़ें नहीं, ये संगमरमर अलग सा कुछ है, तो इसको याद रख लेना। चलो भाई आ जाओ नेक्स्ट। निम्नलिखित अधात्विक खनिजों के प्राप्ति स्थान का नामोल्लेख कीजिए भाई, बताना। अभ्रक, बहुमूल्य पत्थर, पेट्रोलियम, कोयला, नामोल्लेख करना है कहाँ पे पाया जाता है। अगर आपने ज्योग्राफी का कभी भी मेरा वीडियो देखा हो थर्ड सेमेस्टर में या फिर सेकंड सेमेस्टर में, या फिर यूपी टेट के जो मैंने सारे लेक्चर कंप्लीट करा रखे हैं, या फिर सुबह जो क्लास होता है सात बजे, तो आप बता दोगे आसानी से बेटा कहाँ पे कौन सी चीज़ पाई जाती है। देखो इसके लिए पहली बात है, इसका जिम्मेदार कौन सा होता है बेटा, पठार होते हैं, जैसे छोटा नागपुर का पठार है, मालवा का पठार है, है ना, तो ये सब पठार है। जैसे कि हमारा आ, सबसे जो पुराना आ, एक तरह से प्रदेश है भैया ना, हमारा क्या है, गोंडवाना लैंड है, गोंडवाना गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड बेटा यह चीज़। यहाँ पे देखोगे ना आप तो यहाँ पर मालवा का पठार इधर है और इधर छोटा नागपुर का पठार है, झारखंड और बिहार वाले क्षेत्र में फैला हुआ है। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा, इसे भारत का रूर भी कहते हैं छोटा नागपुर पठार को बेटा। तो यहाँ से बहुत ज़्यादा मेटल वगैरह मिलते हैं, जैसे कि हमारा विंध्याचल श्रेणी बेटा, वहाँ से देखोगे विंध्याचल श्रेणी पे बेटा आपका मध्य प्रदेश वाला इलाका पूरा पड़ जाता है। तो आपने सुना होगा पन्ना, पन्ना की खान, पन्ना की खान है ना, एक तरह से बेटा आपने सुना होगा कि कोरबा की खान है ना, इस तरह से झरिया, तो झरिया वाले क्षेत्र से कोयला मिलता है जो कि पश्चिम बंगाल वाले क्षेत्र में बेटा, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा वाले बॉर्डर पे है, समझ रहे हो ना ये चीज़ें। तो सॉरी झरिया बेटा जो है ना ये हमारे झारखंड में है झरिया।
तो वहाँ से कोयला निकलता है। तो ये चीज़ें हैं, तो इसी प्रकार से पहले हम लोग पढ़ लेते हैं, उसको डिटेल में कभी देखेंगे मैप से, ठीक है बेटा। आ जाओ, अभ्रक बताओ कहाँ पाया जाता है। आप देख लो अभ्रक कहाँ कहाँ पाया जाता है, भूलना मत अभ्रक। भाई अभ्रक एक प्रकार की मिट्टी है जो कि विंध्यन विंध्यन श्रेणी में ज़्यादा पाई जाती है, यानी मध्य प्रदेश वाले इलाके में ज़्यादा पाया जाता है। जैसे कि जो वहाँ से बेटा विंध्यन श्रेणी से जो जो निकलता है, जैसे कि चूना पत्थर निकलता है आपका, जो चीनी मिट्टी वाले होते हैं मिट्टी, वह हो गया, वह निकलता है, है ना, विंध्यन श्रेणी से। और एक तरह से कह लीजिए जितने भी घर मकान बनाने वाले सामान, एक तरह से कह लीजिए कि वस्तु होते हैं ना मिट्टी वाले, तो वह सारे के सारे संगमरमर भी वहीं से निकलता है, है ना। तो याद रखेंगे भाई। तो अभ्रक के लिए देखो बिहार है, उड़ीसा है, तमिलनाडु है, राजस्थान है। बहुमूल्य पत्थर आपको पता है, बहुमूल्य पत्थर जो कि बेटा राजस्थान, और एक तरह से कह लीजिए बहुमूल्य पत्थर का मतलब आप समझते हैं मूंगा, मूंगा की चट्टानें जो हमारे जितने भी तटीय राज्य हैं ना वहाँ से निकलते हैं, जैसे कि हमारा अंडमान निकोबार हो गया, वहाँ से। मूंगा एक प्रकार के जीव है भाई, मूंगा बहुत बड़े बड़े क्षेत्रों में फैल जाता है, तो वहाँ पे एक द्वीप का निर्माण होता है। तो बहुत सारे मतलब एक तरह से गहनता से अध्ययन किया जाए ना तो बहुत सारी चीज़ें इस पर बताया जा सकता है, एक एक घंटे इस पर बोला जा सकता है। बेटा बहुमूल्य पत्थर कौन से हैं, कहाँ पाए जाते हैं? राजस्थान में। पेट्रोलियम गुजरात में भाई, आपको पता है कि गुजरात के कहाँ कहाँ, असम में भाई सबसे पुराना यही तो है असम। इसके बाद अरब सागर वाले तटीय वाले क्षेत्र में भाई कृष्णा कावेरी जो गोदावरी नदियों का मुहाना है वहाँ से। अब कोयला कहाँ से मिलता है भाई? पश्चिम बंगाल से, बिहार से, तमिलनाडु से। देख लो पश्चिम बंगाल, बिहार और ये दोनों क्षेत्र पड़ जाते हैं, झार मतलब कि झारखंड वाला जो क्षेत्र है, मतलब कि छोटा नागपुर पर वाला पठार वाला, वो वहाँ पड़ जाता है। और तमिलनाडु आपका नीचे, तो तमिलनाडु से भी कोयला कुछ निकलता है भाई, क्योंकि वहाँ पे कावेरी नदी बेसिन है ना, तो वहाँ से नदी बेसिन जहाँ पे वहीं से कोयला निकलता है। कोयला अच्छा कितने प्रकार का होता है कौन बताएगा? कोयला चार प्रकार का होता है बेटा। एंथ्रासाइट, एंथ्रासाइट के बाद बिट्यूमिनस, बिट्यूमिनस प्रकार का ही हमारे भारत में 98% पाया जाता है गोदावरी वाले क्षेत्र बेटा, पश्चिम बंगाल में, ठीक है ना। सॉरी गोदावरी नहीं बेटा, गोदावरी नहीं, गोदावरी नहीं, क्या नाम है उसका बेटा देखो, आ, देखो नदी का नाम नहीं याद आ रहा बेटा, दामोदर नदी बेटा, दामोदर नदी याद रख लेना। तो एंथ्रासाइट हो गया, बिट्यूमिनस हो गया, लिग्नाइट हो गया, इसके बाद बेटा हो गया पीट कोयला। ये चारों के चारों प्रकार के कोयला हैं, लेकिन हमारे भारत में सबसे ज़्यादा जो द्वितीय कोटि का, उच्च कोटि का तो एंथ्रासाइट है, द्वितीय कोटि का बिट्यूमिनस है, तृतीय कोटि का लेंथेनाइ लेंथ यह है आपका लेंथेनाइट्स। फिर इसके बाद बेटा यह पीट कोयला जो कि हम लकड़ी वगैरह से देखते हो बन जाता है घर में ही, तो वह चीज़ें होती हैं। नेक्स्ट देखना बेटा, अयस्क से धातु निष्कर्षण की विधियाँ लिख लीजिए, तो आपको वो लिख लेना है, तीन चार विधि याद कर लेना है। गुरुत्वीकरण पृथक्करण विधि, गुरुत्वीय पृथक्करण विधि, चुंबकीय पृथक्करण विधि, मैग्नेटिक बेटा मैग्नेट से लगाकर उसको निकाला जाता है, और एक फेनफ्लॉन विधि बेटा। नेक्स्ट देखना, अयस्क से प्राप्त अशुद्धियाँ, अशुद्ध धातुओं का शोधन कैसे किया जाता है भाई? अयस्क से प्राप्त अशुद्ध धातुओं का शोधन किससे किया जाता है, कैसे किया जाता है? तो ये चीज़ें आप लिख सकते हैं। प्रगलन से प्राप्त धातु में अनेक अशुद्धियाँ मिली मिली होती हैं। अशुद्ध धातु, अशुद्धि अशुद्धि युक्त कुछ धातुओं को विद्युत अपघटनी विद्युत द्वारा विधि द्वारा विधि द्वारा शुद्ध किया जा सकता है। तो इसको इसको आप ऐसे पढ़ लेना। देखना भाई, नेक्स्ट देखना, विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं भाई? विद्युत अपघट्य किसे कहते हैं? जैसे कि बड़े बड़े टैंक हो गए, है ना, धातु के लवण विलयन का एक तरह से होता है बेटा। नेक्स्ट बता रहे हैं, रुक जाना एक मिनट, ये वन सेकंड वन सेकंड, छोटा हो जाए। हम्म, चलिए आ जाइए।
देखिए तन्यता क्या है? तन्यता का मतलब आपको समझ जाना है कि आ, कोई धातु हो उसे खींचकर लंबा किया जा सके। जैसे कि सबसे ज़्यादा लंबा हम तार किसका बना सकते हैं भाई? जो आ, सबसे गुड मेटल होगा। गुड मेटल की कंडीशन में आप समझते होंगे कि कॉपर आता है प्लस सिल्वर आता है प्लस गोल्ड आता है, ये सब, ठीक है ना। इसको खींचकर बहुत लंबा तार बनाया जा सकता है। तभी देखते नहीं है फॉल एक F O E L foil पाया जाता है बेटा सोने की, सोने की चादर को हम पीट कर काफ़ी एक अगर एम मिलीमीटर मिल जाए हमको ना, सॉरी एक ग्राम भी मिल जाए ना, तो कम से कम दसों बीसों किलोमीटर तक उसको खींच के ले जा सकते हैं, ठीक है ना। एक मिलीग्राम मतलब एक ग्राम को समझ गए, एक ग्राम मतलब बहुत हो गया यार, समझ रहे हो। एक ग्राम का कम से कम तीन, तीन किलोमीटर खींचा जा सकता है, दस ग्राम का दस किलोमीटर खींचा जा सकता है, है ना, दस किलोमीटर से ज़्यादा खींचा जा सकता है। इस तरह से कुछ उसके एवरेज होते हैं। सोच लो कितना लंबा चौड़ा उसका खींचा जा सकता है। खींचने के बाद उसका प्राइस अगर आप पाँच सौ मीटर तक ले लेंगे ना तो बिल्कुल कम प्राइस में आता है, क्योंकि बहुत पतला सा होता है बेटा ना, इस तरह होता है। या फिर कह लीजिए जो जो आप देखते होंगे बर्फ़ी पर जो अच्छी खासी बर्फियाँ होती हैं तो उसमें लगा होता है चांदी की तरफ, तो चांदी का फॉयल होता है बेटा। अब यह मत सोचना कि हम लगे फॉयल बीनने, फॉयल को जुटाने लगे, कलेक्ट करने लगे, फिर उसको ले जाकर मार्केट में, स्टॉक मार्केट में बेच दें तो हमें कुछ रुपए मिल जाएंगे। बिल्कुल रुपए नहीं मिलते हैं, बहुत ही पतला होता है, उसका प्राइस एक रुपये भी नहीं होता है बेटा। याद रखेंगे तन्यता का मतलब खींचा, खींच कर तार बनाया जाना। चालकता क्या होता है बेटा? जैसे कि धातु में सबसे ज़्यादा सुचालक कौन सा होता है? चांदी होता है, फिर उसके बाद कॉपर होता है, याद रख लेना, फिर उसके बाद एल्यूमिनियम आ जाता है ना। चालकता मतलब जिसमें इलेक्ट्रिसिटी बहुत अच्छे से फ्लो कर जाए, विद्युत धारा अच्छे से प्रवाह करे, है ना, गुड कंडक्टिविटी से कहते हैं बेटा। धातुओं के भौतिक गुणों का वर्णन कीजिए। धातुओं के भौतिक गुण क्या क्या हो सकते हैं? धातु ठोकने पर बजे, शाइनिंग करे, गिर जाए कोई बर्तन आपका तो उसमें से आवाज़ निकलने लगे, है ना, चमकदार हो, है ना, इस तरह की चीज़ें हो बेटा। मतलब कठोर होती हैं, कठोर होती हैं, उस पर आप अगर अपने नेल से एक तरह से रेखा या फिर लाइन खींचो तो खींचेगा नहीं, समझ रहे हो ना, इस प्रकार से हो। और जैसे कि आप उस पर जब कोई किसी भी मेटल से अगर उस पर कर लीजिए टक्कर मारे तो उससे आवाज़ निकले, है ना, उसको खींच कर आप लंबा कर सकते हैं, पीट पीट कर गला कर, इस तरह से, ठीक है ना। धातु में सामान्यतः कठोर होते हैं और वह धातु जो है चमकदार होते हैं। धातु में सामान्यतः कर लीजिए उसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो कर जाता है आसानी से, यह सब आप लिख सकते हो। उसे पीट कर हम चादर की तरह बना सकते हैं, ठीक है ना, जिसे सोनरस कहते हैं, मतलब चमकदार बेटा, शाइनिंग हो। नेक्स्ट, धातुओं की सक्रियता श्रेणी को समझाइए। भाई धातुओं की सक्रियता श्रेणी को समझाना है। धातुओं की क्रियाशीलता को आरोही क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, ठीक है ना, यही सक्रियता श्रेणी है इसका। क्रियाशीलता, सबसे अधिक क्रियाशील कौन होगा बताओ आप, कौन होगा? कॉपर होगा भाई, कॉपर होगा, कॉपर होगा। देखिए क्रियाशीलता, धातु कब क्रियाशील होगा बेटा? जब उसके लास्ट में वन एलिमेंट मिले, दो उसकी संयोजकता यानी कि वैलेंसी उसकी वन हो, टू हो और थ्री हो। और इस तरह से जो लास्ट वैलेंसी होती है जिसके लास्ट में वन टू थ्री आ रहा है तो वो मतलब कि एलिमेंट हमारा कैसा होगा, मेटल होगा, ठीक है। जिसके लास्ट में बेटा फाइव सिक्स सेवन आ रहा है ना, एलिमेंट हमारा क्या होगा बेटा, एक तरह से नॉन मेटल होगा। इस बात को याद रख लेना ना, पूछा जाता है। तो जनरली जो हमारा एस ब्लॉक है और हमारा पी सॉरी डी ब्लॉक है, जिसे हम क्या कहते हैं, डी ब्लॉक को संक्रमण धातु कहते हैं बेटा। तो ये दोनों धातुएँ हमारे क्या हैं, दोनों एस और डी ब्लॉक पूरी रूप से वो क्या है, मेटल है, ठीक है। अयस्क क्या होता है, अयस्क किसे कहते हैं बेटा, बता जाओ। अयस्क सभी आ, सभी अयस्क खनिज होते हैं, यह बात पता है भाई, सारे के सारे अयस्क जो होते हैं खनिज ही होते हैं, लेकिन सारे खनिज अयस्क नहीं होते हैं, इस बात को याद रखना। प्रकृति में पाए जाने वाले अयस्कों को हम वर्गीकरण किए हुए हैं यहाँ पर देखिए, ऑक्सीकृत अयस्क, सल्फेट और सिलिकेट और कार्बोनेट, यह ऑक्सीकृत अयस्क हैं। और हैलाइड कौन से होते हैं, silver, potassium, magnesium, sodium, aluminium, ये सब हैलाइड है बेटा। बस याद कर लेना इसको, बहुत डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है। धातु के निष्कर्षण से आप क्या समझते हैं? ठीक है भाई, धातुओं के निष्कर्षण से मतलब कि धातु में जो अशुद्धियाँ होती है ना, उसे दूर कर लो। अयस्क, जैसे आपने कभी सुना था कि सोनभद्र में कुछ दो तीन साल पहले, दो तीन साल मतलब दो हज़ार उन्नीस के आसपास में, तो सोनभद्र में काफ़ी ज़्यादा सोना मिला है। कितना सोना मिला था? लगभग बताया जा रहा था कि 600 किलो। अगर 600 किलो सोना में मिल जाए, इसमें स्टॉक में भारत के भारत के एक तरह से आरबीआई में बेटा उतना सोना लगभग कह लीजिए बाईस मतलब एक बाईस हज़ार, बाईस सौ किलो ऐसे कुछ है। और छः सौ मिलने के बाद भारत जो है, भारत का जो रैंक होता है बेटा बहुत ऊपर आ जाता, समझ रहे हो ना। भारत शायद ग्यारहवां या फिर दसवें रैंक पे आता है सोना के मामले में, सोना कलेक्शन के मामले में। लेकिन कितना गोल्ड है भारत के पास, अपना गोल्ड। तो इस प्रकार से अगर 600 किलो मिल गया तो सोच लो कितना ज़्यादा हुआ। लेकिन बाद में पता चला उस अयस्क को अशुद्ध मतलब शुद्ध किया गया, प्योरीफिकेशन किया गया, तो उसमें मात्र 36 किलो सोना निकले। सोच लीजिए 600 का 3600 आ गया, है ना। तो उसमें जो एलॉय वगैरह थे, जो एक तरह से बेटा अशुद्धियाँ थी, उसको निकाला गया, उसको प्रगलन उसका किया गया, तब जाके वह धातु के रूप में एक सोना मिला हमें थोड़ा सा, ठीक है। चुंबकीय पृथक्करण विधि क्या है? चुंबकीय पृथक्करण विधि क्या है बेटा? गैंग, जैसे कि मान लीजिए पढ़ते हैं इसको, यह विधि उन अयस्कों के लिए प्रयोग की जाती है जिनमें अयस्क अथवा उसमें उपस्थित गैंग किसी एक की प्रकृति लौह चुंबकीय होती है। इस विधि द्वारा सामान्यतः चुंबकीय और अनुचुंबकीय प्रकृति के पदार्थों को पृथक्करण कर लिया जाए। जैसे कि मैं बात करूं, चावल में कह लीजिए कि ऐसा कुछ पदार्थ गिर गया हो जो चुंबकीय हो, तो चाहे चावल चुंबक का रूप हो, मतलब कि कोई भी चुंबक हो, चाहे उसमें जो आपको उपयोग में लाना है वह चुंबक हो, चाहे जो चीज़ें आपको बाहर निकालना है वह चुंबक हो, दोनों में से कोई एक चुंबकीय पदार्थ होने चाहिए, ठीक है। तो उसको आप चुंबक, बड़े चुंबक से उसमें एक तरह से घुमा लोगे डालकर उसमें, तो वह चीज़ें बाहर आ जाएंगी। इस प्रकार से भी कर सकते हो, या फिर उसे कहीं चुंबक, बहुत बड़े चुंबक का पूरा एक तरह से बेल्ट बना हो, उसमें उसको एक तरह से पूरे रूप से उसको फैला दो, तो वहाँ से भी चुंबकीय पदार्थ उसमें चिपक जाएंगे और बाकी अलग हो जाएगा बेटा। इस प्रकार से आप कर सकते हो। प्रगलन क्या है? प्रगलन बेटा धातु के निष्कर्षण की एक विधि है।
जल धातु निष्कर्षण विधि को समझाइए। जल धातु भाई, यह विधि इस सिद्धांत पर आधारित है कि अधिक विद्युत धनात्मक तत्व कम विद्युत धनात्मक तत्व को इसके विलयन से विस्थापित कर देती है। इस विधि से, इस विधि में सांद्रित अयस्क के विलयन की प्रक्रिया उचित अभिकर्मक के साथ कराने पर आ, कराने पर धातु अवक्षेपित हो जाती है। मतलब समझ रहे हैं, मतलब कि अगर आपको बोला जाए विद्युत धन और विद्युत ऋण, आप तो समझ में आ रहा है एनोड और बेटा एनोड एक होता है, एक क्या होता है आपका <coughs> बताइएगा जरा, एक एनोड होता है बेटा, एक कैथोड होता है। दोनों में से जो एनोड वाला होता है बेटा वह आपका पॉजिटिव होता है और कैथोड वाला जो होता है वो निगेटिव होता है। ठीक है, ये चीज़ें पता है। अब इन दोनों में क्या होता है बेटा, जब हम विद्युत विलयन जो होता है उसको विस्थापित करते हैं, उसमें डालते हैं, उड़ेलते हैं, तो इस प्रकार से विलयन सांद्रित हो जाती है। सांद्रित होने के बाद बेटा वहाँ से अभिकर्मक जो होते हैं ना, वह अपना एक तरह से अभिकर्मक के साथ अपना जो है ना वह एक तरह से सक्रिय रहता है, सक्रिय रूप में रहता है। बाद में धातु वहाँ से अवक्षेपित हो जाते हैं, मतलब मतलब गल जाते हैं एक प्रकार से ऐसे कह लो, है ना। तो इसके बाद जो बचा हुआ होता है निष्कर्षण उसको हम निकाल लेते हैं। एक मिनट, चलिए नेक्स्ट पे आ जाते हैं, नेक्स्ट पेज। विद्युत अपघटनी विधि क्या होती है, बस वो देखो उसी चीज़ को बहुत अच्छे से समझाया हुआ है यहाँ पे। उच्च विद्युत धनात्मक की धातुओं का निष्कर्षण उनके ऑक्साइड, हाइड्रोक्साइड, क्लोराइड इत्यादि के गलित अवस्था में विद्युत अपघटन से किया जाता है, क्योंकि इनके यौगिकों का अपचयन सामान्य अपचायकों के द्वारा नहीं होता है। इनकी विद्युत अपघटन भी जलीय विलयन में नहीं किया जाता है, क्योंकि इन धातुओं का मानक ऑक्सीकारक विभव हाइड्रोजन के सापेक्ष बहुत अधिक धनात्मक होता है, इसलिए ये धातुएँ अत्यधिक क्रियाशील होती हैं तथा जल से क्रिया करती हैं। जैसे मैं बता दूँ आपको, जैसे कि मान लीजिए हमको एच टू ओ है, एच टू ओ है बेटा, एच टू ओ है, ठीक है ना, इसमें से हमको अलग करना है हाइड्रोजन, तो आप क्या करोगे, इसको गर्म करोगे, इसको गर्म करोगे तो आप देखोगे कि भाप के रूप में आपका उड़ जाएगा बेटा ऑक्सीजन बन के, ये चीज़ें उड़ जाएँगी और कुछ चीज़ें निष्कर्षण के रूप में बची रह जाएँगी। एक प्रकार से ये कह दो विद्युत अपघटनी है, या फिर विद्युत से आप क्रिया करा दो, धातु जो है एक उसको विद्युत धनात्मक उसमें दे दो। जैसे कि आप देखते होंगे एक फिगर बनता होगा आपका इस प्रकार से बेटा, ऐसे बनता होगा कि हमने एक फैन ले लिया, या फैन है बेटा एक, है ना, यहाँ पर प्लस का छड़ ले लिया एक हमने, एक यहाँ निगेटिव का छड़ ले लिया। तो आप देखते होंगे कि जो प्लस वाला छड़ है, निगेटिव वाला छड़, इसमें हम करंट प्रवाहित करते हैं, तो यहाँ पर हमको जो ऊपर का कुछ होता है चीज़ बेटा यहाँ पर ना, और एक नीचे, नीचे का अलग अलग हो जाते हैं दोनों। जो धातु का एक तरह से कह लीजिए जो अपचायक होता है बेटा वो नीचे बैठ जाता है, और धातु में जो चीज़ें ऑक्साइड वाली होती हैं वो ऊपर आ जाती हैं। जिसको हम चाहते हैं कि निकल जाए, अब उसको हम क्या करते हैं, अगर नीचे वाले को निकालना है तो यहाँ से हम निकाल लेते हैं, और ऊपर वाला क्या होता है बेटा, वाष्प बन जाता है। इस प्रकार से होता है ना। खनिजों की, खनिजों का वर्गीकरण कितने प्रकार से होता है भाई? तीन प्रकार के, धात्विक खनिज होते हैं, अधात्विक होते हैं और खनिज ईंधन होते हैं। नेक्स्ट, फेन प्लवन विधि से किस तरह से अयस्क का सांद्रण होता है बेटा? इस विधि से अयस्कों का सांद्रण किया जाता है। एक मिनट, फेन प्लवन विधि से, फेन प्लवन विधि में किस तरह के अयस्कों का सांद्रण किया जाता है? इस विधि में बेटा हल्के अयस्कों का सांद्रण किया जाता है। अयस्क का मतलब समझ रहे हो बेटा, हमने ऊपर समझाया था। मेंडलीफ की आवर्त सारणी के सामान्य लक्षण क्या हैं भाई? देखो मेंडलीफ की आवर्त सारणी के बहुत सारे लक्षण हैं। मेंडलीफ ने पहली बात है कि अपने जब आवर्त सारणी उन्होंने डिस्कवर किया था मेंडलीफ ने, तो उन्होंने तिरसठ तत्वों को बेटा कितने एलिमेंट को, सिक्सटी थ्री एलिमेंट को डिस्कवर किया था। सिक्सटी थ्री में पहला था हाइड्रोजन और लास्ट वाला क्या था बेटा बता दोगे, यूरेनियम था। यूरेनियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, नाइन्टी टू होता है। इस बात को भी याद रखना है, ठीक है, इस चीज़ को याद रखना है आपको बेटा। इसके बाद अगर देखा जाए मेंडलीफ की आवर्त सारणी में, मेंडलीफ ने सबसे अच्छा काम यह किया था कि भविष्य के मतलब इन्होंने बताया था कि भविष्य में बहुत सारे तत्व खोजे जा सकते हैं, इस वजह से उसके लिए जगह इन्होंने छोड़ा था। सबसे बड़ी इनकी मिस्टेक्स यह थी कि इन्होंने बेटा समान मतलब समान गुणधर्म वाले मेटल को इन्होंने एक साथ रख दिया था, और कुछ तो ऐसे इन्होंने मिस्टेक्स किए थे कि जो जिनके एटॉमिक वेट इक्वल थे ना उसको साथ में रख दिए थे। सॉरी मतलब कि जो इसके एटॉमिक वेट इक्वल नहीं, मतलब कि जिसका किसी का ज़्यादा था और किसी का कम था तो उसको साथ में रख दिए थे। और एक दो जगह ऐसा भी मिस्टेक देखने को मिला था कि जो कम एटॉमिक वेट वाला था उसको उन्होंने क्या रखा था बेटा, बाद में रखा था, है ना, समझ रहे हो। और जो ज़्यादा एटॉमिक वेट वाला नंबर था उसको उन्होंने पहले रख दिया था। इस वजह से अभी मिस्टेक्स हो गया इनका, क्योंकि अगर एटॉमिक नंबर के हिसाब से देखा जाए तो सबसे पहले कम एटॉमिक वेट वाला नंबर आएगा, फिर उसके बाद ज़्यादा एटॉमिक वेट वाला नंबर आएगा, तो उसको मोजले सुधारते हैं जाकर बाद में। तो लेकिन फिलहाल में जो आप, आपका पीरियोडिक टेबल है वो मेंडलीफ द्वारा ही डिजाइन किया गया है, इस बात को याद रखेंगे। इसके पहले आते हैं न्यूलैंड आते हैं जिन्होंने अष्टक का नियम दिया था, बाद में उनका भी फेल हो गया था, उन्होंने तिरपन सॉरी छप्पन तत्वों को उन्होंने खोजा था, उसका उनका भी फेल हो गया था। लास्ट में बेटा जो आपसे पूछा जाता है कभी, आ, सबसे पहले कौन आए थे, डोबराइनर आए थे। डोबराइनर त्रिक नियम दिए थे, मात्र छः या फिर नौ तत्वों को उन्होंने लेकर किया था, तब तक उनका फेल मार गया सारी चीज़ें। तो फिर उसके बाद न्यूलैंड आए, न्यूलैंड के बाद मेंडलीफ आ जाते हैं। अब मेंडलीफ के बाद जब बेटा पहले पूछा जाता है मेंडलीफ में कितने आवर्त थे और कितने ग्रुप थे, समझ रहे हो ना। आवर्त का मतलब कि इस प्रकार से पीरियड इस प्रकार से हो, और ग्रुप का मतलब बेटा ऐसे खड़ी पाई हो, मतलब कि परपेंडि परपेंडिकुलर। तो ग्रुप की संख्या इनके समय थी बेटा जितनी आज है ना एटीन है, तो उस समय आठ थी, केवल एट थी। और अभी आज जो जितने पीरियड हैं सेवन ना, तो तब भी सेवन ही था। तो याद रखना सेवन पीरियड थे और एट ग्रुप थे। किसके समय थे, मेंडलीफ के समय। लेकिन आज की स्थिति क्या है बेटा, एक सौ अट्ठारह एलिमेंट के बावजूद भी अभी खोजे जा रहे हैं, अभी इनकम्प्लीट है कर लीजिए, अभी दिन प्रतिदिन मिल रहे हैं, कृत्रिम रूप से बनाई जा रही हैं सारी चीज़ें। तो आज 118 एलिमेंट को जो इस प्रकार से हमने सजा रखा है 18 ग्रुप में और सात बेटा आवर्त में। पहले आवर्त में दो एलिमेंट हैं, दूसरे और तीसरे आवर्त में बेटा एट एलिमेंट हैं, इसके बाद तीसरे चौथे में अट्ठारह अट्ठारह हैं, उसके बाद पांचवें में बत्तीस हैं, सॉरी छठे में बत्तीस हैं और सातवें में कितने हैं तो बता दोगे इनकम्प्लीट है। नेक्स्ट देख लेते हैं, किस वर्ग के, किस वर्ग क्रमांक से, सॉरी किसी वर्ग क्रमांक से क्या प्रदर्शित होता है। किसी वर्ग के क्रमांक से बेटा उसकी एक तरह से संख्या का संख्या प्रदर्शित होते हैं, किस वर्ग का है, किस वर्ग का है, ठीक है ना। जैसे कि मैं कह लूँ कि हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का क्रमांक कितना है, वन है, तो आप बता सकते हो किसका है भाई, इसका के एल एम एन में ऑर्बिट में तोड़ोगे तो के में दो आता है, एल में कितने आते हैं, के एल में बेटा एट आते हैं। के एल एम एम में कितने आते हैं तो आप बता दोगे भाई दस आते हैं, दस नहीं अट्ठारह आते हैं। टू एन स्क्वायर के हिसाब से भरा जाता था, भरा जाता है बेटा, इस किसने बताया था? हुंड ने बताया था, ठीक है। ये चीज़ें आप याद रखोगे। आप बाऊ ने तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताया था किस प्रकार से होता है, है ना। तो ये चीज़ें मैं डिटेल में बताऊंगा, अभी फिलहाल में आप याद रखेंगे जो क्रमांक से प्रदर्शित किया जाता है, क्यों किया जाता है, क्योंकि उसकी संख्या, उसकी पोजीशन हम बता सकें, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, आवर्त सारणी के वर्गों की विशेषताएं क्या हैं भाई? आवर्त सारणी के वर्गों की बहुत सारी विशेषताएं। अगर ऊपर से नीचे हम आते हैं बेटा तो उसमें एटॉमिक मतलब कि जो आकर्षण बल होता है दोनों के बीच बढ़ जाता है, है ना। उनके मतलब कह लीजिए कि ऑर्बिट के आकर्षण बल बढ़ जाते हैं, बढ़ने लगते हैं। अगर ऊपर से नीचे आए तो हर एक एलिमेंट के अगर कंपेयर करा दें ना, ऊपर से नीचे आने पर उनके आकर्षण बल बढ़ेंगे और दूसरा उनके रेडियस बढ़ जाएंगे। ये चीज़ याद रखना, उनकी साइज भी बढ़ने लगती है बेटा, है ना, उनके ऑर्बिट की साइज बढ़ने लग जाती है। ये चीज़ याद रखना। आयनन विभव हो गया और आयन विभव कम हो जाता है बेटा, यह चीज़ याद रखना। रिएक्शन भी क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, रिएक्टिविटी है ना, रिएक्टिव सॉरी रिएक्टिविटी बेटा घट जाती है, इस बात का याद रखना। जितने वो नाभिक से दूर रहेंगे उतने उतने ही ज़्यादा उनके बीच आकर्षण क्षमता जो है बेटा कम होगी और रिएक्शन भी कम हो जाएगा। याद रखेंगे, आकर्षण क्षमता कम होगा तो रिएक्शन भी कम करेंगे, है ना। ये चीज़ें दिमाग में रख लेना है। चलिए इसमें देख लीजिए क्या क्या बोला गया है। एक ही उपवर्ग में, एक ही उपवर्ग के तत्वों के गुणों में आपस में समानता होती है, बिल्कुल, परंतु उसी वर्ग के दूसरे उपवर्ग के तत्वों के गुणों में भिन्नता होती है, बिल्कुल सही बात है। क्योंकि आप देखेंगे अगर वन एस ब्लॉक में जो आपका एक तरह से मृदा धातु है, मृदा धातु है पहला वाला एस वन, और एस टू जो है बेटा, एस टू जो है आपका कैसा है, एक तरह से कह लीजिए बेटा क्षारीय मृदा धातु है, क्षारीय मृदा धातु है, है ना, बेसिक है, तो याद रखना हम, है ना, इस प्रकार से है दोनों एस वन और एस टू। तो एस वन में जितने एलिमेंट आते हैं, जैसे हाइड्रोजन आता है, लिथियम आता है, सोडियम आता है, पोटेशियम आता है, रूबिडियम आता है, सीजियम आता है, और बेटा जीनो मतलब कि आ, क्या आ जाता है सीजियम के बाद बेटा क्या आ जाता है, फ्रेंसियम एफ आर आ जाता है। तो इतने एलिमेंट में अगर आप देखेंगे एटॉमिक कॉन्फ़िगरेशन कर रहे होंगे बेटा के एल एम एन में ना, तो लास्ट में हमेशा देखेंगे तो वन इलेक्ट्रॉन ही आएगा, तो आपको करके देखना है। और एस टू है ना तो उसके लास्ट में देखेंगे दो ही आएगा, निश्चित रूप से दो आने वाला है, जिससे हम अंदाजा लगा सकते हैं किस वर्ग का है, ठीक है, ये चीज़ें पता चल जाएंगी। एक ही उपवर्ग में ऊपर से नीचे जाने पर बेटा तत्वों के भौतिक एवं रासायनिक गुणों में क्रमिक परिवर्तन होते हैं, बिल्कुल सही बात कहा इन्होंने। संशोधित आधुनिक आवर्त सारणी में कितने आवर्त होते हैं भाई? देखो संशोधित जो कर दिया गया, बाद में आया जो आवर्त सारणी आपका जो मेंडलीफ द्वारा दिया गया, उसमें अगर देखा जाए आवर्त की संख्या सात आई, ठीक है ना। अति लघु आवर्त में कितने तत्व होते हैं भाई? अति लघु मतलब सबसे छोटा आवर्त जो होता है उसमें दो तत्व होते हैं। अभी हमने बताया कि पहले आवर्त सात आवर्त हैं, सात आवर्त में से पहले आवर्त में दो इलेक्ट्रॉन, दो एलिमेंट होते हैं, दूसरे और तीसरे आवर्त में एट एट आठ आठ एलिमेंट होते हैं, इसके बाद चौथे और पांचवें में कितने कितने होते हैं? अट्ठारह अट्ठारह होते हैं। उसके बाद छठवें में बत्तीस होते हैं और सातवें में बेटा इनकम्प्लीट है, सातवां इनकम्प्लीट है, जिसमें कि एफ ब्लॉक आ जाता है आपका। दीर्घ आवर्त में कितने तत्व होते हैं? दीर्घ आवर्त में अट्ठारह अट्ठारह होते हैं, याद रखना है। इसके बाद लघु आवर्त जो आता है उसमें बत्तीस होते हैं, ठीक है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी के कोई दो लाभ बताइए। भाई सही परमाणु भार ज्ञात करने में सहायक हो गया, नए तत्वों के खोज के अनुसंधान में सहायक हो गया हमें, और बहुत सारे चीज़ों को करने में बेटा, जैसे कि एक तरह से कह लीजिए कि आपका जो सबसे ज़्यादा सरल हो गया बेटा संयोजकता निकालने में, है ना, बहुत सारी चीज़ें हमको लाभ दिया। संयोजकता का मतलब कि वैलेंसी। मेंडलीफ की आवर्त सारणी की कोई तीन दोष बताइए भाई। मेंडलीफ की आवर्त सारणी का सबसे बड़ा दोष हमने बता दिया भाई, दुर्लभ तत्वों, दुर्लभ मृदा तत्वों को स्थान दिया गया था, है ना, एक तरह से स्थान नहीं दिया गया था, ये कह लीजिए। असमान तत्वों को एक साथ रखे थे भाई, असमान जो तत्व थे जो कि द्रव्यमान संख्या इक्वल था उनको एक साथ रख दिए थे, सामान्य तत्वों को अलग अलग रख दिए थे भाई, समान जो तत्व थे उसको अलग अलग रख दिए थे, और ज़्यादा भार वाले तत्व को आ, पीछे रख दिए थे और कम भार वाले तत्व को आगे रख दिए थे। ये भी चीज़ें थी इनकी कमजोरी, मतलब कि कमजोरी क्या मतलब इनकी थोड़े से आ, और सबसे बड़ा पता है इनका सबसे बड़ा आ, गलती क्या थी, इन्होंने द्रव्यमान के आधार पे चीज़ों को एक तरह से संरचना बनाया था। अगर वही क्रमांक परमाणु क्रमांक के आधार पर बनाते तो यह दिक्कतें नहीं आती, लेकिन बाद में मोजले उसको सुधार करते हैं, ठीक है बेटा। चलिए अगले आ जाते हैं, धातु तथा अधातु का आशय स्पष्ट करिए भाई। धातु तथा अधातु का, धातु जो है कम विद्युत ऋणात्मक वाले तत्व धातु होते हैं, आपको पता है भाई कम विद्युत ऋणात्मक वाले तत्व क्या होते हैं, धातु होते हैं, और ज़्यादा अधिक विद्युत ऋणात्मक वाले तत्व क्या होते हैं, अधातु होते हैं। अधातु किसमें पाया जाता है भाई, किस ब्लॉक में, तो बताओगे पी ब्लॉक में। और जो एस ब्लॉक है और डी ब्लॉक है उसमें क्या होता है, उसमें केवल और केवल धातु होते हैं, क्योंकि हाइड्रोजन एक तरह से एक्सेप्शन है हाइड्रोजन को छोड़ के। और बाकी जो आपका एस पी जो पी ब्लॉक है ना, पी ब्लॉक में धातु भी है, अधातु भी है, उपधातु भी है। उपधातुओं की संख्या कितनी है, सेवन है। कौन कौन से हैं, जैसे कि आपका बोरान हो गया है ना, बोरान हो गया, इसके बाद बेटा बोरान के बाद सीजियम हो गया, जर्मेनियम हो गया, पोलोनियम हो गया, टेल्यूरियम हो गया, बिस्मिथ हो गया। तो यह सब, यह साते सातों के सातों जो मैंने काउंट कराया क्या हो गए आपके उपधातु हो गए बेटा। इसमें इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टिविटी बहुत कम होती है, धातुओं से कम होती है और अधातुओं से ज़्यादा होती है। मेंडलीफ की आवर्त सारणी के आवर्त सारणी में संशोधन किस वैज्ञानिक ने किया था, मोजले ने किया था भाई, इन्होंने एटॉमिक नंबर के हिसाब से सेट किया था। सरल धारा किसे कहते हैं भाई, सरल धारा किसे कहते हो, जो कि सेल बैटरी इन सब में प्रवाहित हो जाए विद्युत धारा, उसे कहते हैं सरल धारा, अ, मतलब कि डायरेक्ट करंट कह लीजिए, है ना, ठीक है भाई। चलो आ जाओ, विद्युत धारा के स्रोत बताइए भाई, विद्युत धारा के स्रोत क्या क्या हो सकते हैं, बैटरी हो सकती है, जनरेटर हो सकता है। जनरेटर में क्या लगा होता है जिससे कि घर में लाइट आ जाती है बेटा, आर्मेचर लगा होता है, आर्मेचर। तभी तो जनरेटर का काम होता है कि इलेक्ट्रिसिटी को मैकेनिकल में बदल देना, है ना, इलेक्ट्रिकल को वह सॉरी क्या बोलते रहे हैं, मैकेनिकल को इलेक्ट्रिसिटी में बेटा कन्वर्ट करता है जनरेटर जो होता है ना, उसमें आर्मेचर लगा होता है। और मोटर का क्या काम होता है, मोटर का काम होता है कि करंट को बेटा वह मैकेनिकल में, मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी को मैकेनिकल में कन्वर्ट कर देता है, ये चीज़ यहाँ तक ना। और जो जनरेटर होता है बेटा वो जन, मैकेनिकल को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करता है। नेक्स्ट, ऊर्जा मतलब कन्वर्टर इसे कहा जाता है बेटा, आर्मेचर लगा होता है जो कि बहुत इसमें टाइप्स है बेटा, जिसमें कि E M F electric magnetic force के कारण वह एक एक तरह से कॉयल से दूसरे कॉयल तक पहुँच जाता है। विद्युत वाहक बल किसे कहते हैं? विद्युत वाहक बल बेटा मतलब हमने बताया था, विद्युत वाहक बल का मतलब कि जैसे चुंबकी चुंबकीय क्षेत्र पूछे तो चुंबकीय क्षेत्र क्या बताओगे आप? चुंबक के चारों तरफ का वह क्षेत्र जहाँ तक चुंबक किसी चीज़ को आकर्षण कर ले। उसी प्रकार से जब विद्युतीय क्षेत्र पूछ ले तो विद्युत के विद्युत के संवहनी वह क्षेत्र जहाँ तक विद्युत की पहुँच बन जाए उसे हम क्या कहते हैं बेटा? विद्युत क्षेत्र कहते हैं। लेकिन यहाँ पूछा विद्युत वाहक बल, तो एक विद्युत सेल के संपूर्ण परिपथ में एक कूलाम आवेश अगर प्रवाहित होने के होने के लिए जो आ, सेल से जो ऊर्जा प्राप्त होती है उसे हम क्या कहते हैं? विद्युत वाहक बल कहते हैं, है ना, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स कहते हैं बेटा, याद रखना, ठीक है। पूरे परिपथ में एक कूलाम आवेश प्रवाहित होने के लिए सेल से जो ऊर्जा मिलती है ना, जैसे आपने वन कूलाम आवेश दे दिया, वन कूलाम चार्ज दे दिया, तो वहाँ से जो एनर्जी हमें प्राप्त होती है, रिलीज होता है, उसी को हम क्या कहते हैं बेटा पूरे परिपथ से, तो उसे कहते हैं विद्युत वाहक बल। अमीटर क्या है भाई? अमीटर एक प्रकार का बेटा उपकरण है जो कि किसी भी परिपथ में धारा को माप देता है। वोल्ट मीटर क्या है भाई? इसे वोल्टेज मापा जाता है, याद रखना बेटा। प्रतिरोध, विद्युत प्रतिरोध क्या है आपको पता होना चाहिए कि आर बराबर भी बटे आई होता है। V directly proportional to I जो होता है बेटा, ये ओम का नियम है, मैंने बताया था आप, सॉरी हमने कहा, हमने उसमें बताया था बेटा, आपके थर्ड सेमेस्टर में शायद जब पढ़ाया था तब बताया था हमने। तो ये चीज़ें हैं, V directly proportional to I होता है। और बेटा आर जब ये प्रोपोर्शनल हटाओगे ना तो तब जाके बेटा क्या आ जाएगा, V equal to, V equal to बेटा आर आई आता है। तो आर इक्वल टू क्या बन जाता है, वी बटे आई बन जाता है बेटा, वी बटे आई बन जाता है। आर का जो मात्रक होता है बेटा, यूनिट जो होता है ओम होता है, याद रखना है, है ना, ये चीज़ें याद रखना है। और आर का एक और मात्रक बेटा क्या हो जाएगा आपका, ये बेटा ये एस आई मात्रक ओम है, है ना। एम के एस पद्धति में आप बता दोगे वोल्ट अपान में एम्पियर, वोल्ट अपान में एम्पियर बेटा। डायमेंशन वगैरह बताना होगा तो वी की वैल्यू क्या होती है बेटा, वी बराबर डब्ल्यू बटे क्यू होता है। वी मतलब विभव, विभव का मतलब बेटा जितना आप आवेश ला रहे हो, आवेश लाने में किसी एक बिंदु पर रखने पे आवेश जितना आप कार्य करते हो वही आपका विभव कहलाता है, ठीक है। फ्यूज किसे कहते हैं भाई? फ्यूज का आप एक तरह से गुण जान लो। फ्यूज वही होगा फ्यूज जो कि ज़्यादा प्रतिरोध रखता हो और कम उसकी गलनांक हो। तो याद रखना फ्यूज में हम किस प्रकार के मेटल यूज करते हैं, वैसा मिश्र धातु, ऐसा मेटल यूज करते हैं बेटा तो जिसका गलनांक तो कम, गलनांक कम हो, तुरंत गल जाए, ज़्यादा एनर्जी, ज़्यादा अगर करंट पाए तो, लेकिन प्रतिरोध बहुत ज़्यादा हो, जिससे कि ज़्यादा करंट अगर आने लगे तो उसे रोक सके, जिससे कि आगे हमारा घर के जो इतने अप्लायंसेस हों वह सुरक्षित हो सके। तो फ्यूज़ का काम मेनली यही होता है। अब तो कट आउट आ गया है सबके घर में, तो कोई दिक्कत ही नहीं होती फ्यूज़ का बेटा। कि अभी भी दिक्कत है भाई, ओह आज नहीं ख़त्म हो पाएगा क्या? चलिए थोड़ा सा देख लेते हैं, बढ़ा कर चल लेते हैं, नहीं तो आज नहीं ख़त्म हो पाएगा तो कल देख लेते हैं कितना पेज है। ये वन सेकंड रुकना बेटा। तो चलिए कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए आप सभी को बेटा ना, एक, एक दो क्लास अगर एक्स्ट्रा भी हो जाएगा। देखिए कहाँ थे, मैं भी भूल गया भाई, कहाँ था मैं। अम, हाँ बेटा यहीं पे था ना, इसको मैंने पढ़ा दिया था मेंडेलीव का साड़ी, यहीं पर था। चलो आ जाओ। बेटा देखिए चुंबक के ध्रुवों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता, कारण क्या है भाई? चुंबक के ध्रुवों को एक दूसरे से अलग नहीं किया जा सकता, इसका कारण क्या है भाई? अकेला स्वतंत्र ध्रुव का होना संभव नहीं है, ये चीज़ें याद में रख लेना। जैसे कि मैं आपको बोलूँ, अगर आदमी नहीं है तो औरत का क्या काम है, औरत नहीं है तो आदमी का क्या काम है। इस जीवन की या फिर इस संसार को चलाया जा सकता है? तो जब नहीं चलाया जा सकता बेटा, तो यह तो कहना ही बेकार है कि बिना आदमी के जीवन चल सकता है, बिना औरत के जीवन चल सकता है, ये तो बेकार ही बेकार है बेटा, इसको समझ लेना। तो मतलब कि जीवन चलाने के लिए हमको एक अपोजिट डायरेक्शन चाहिए ही चाहिए। सेम इसी प्रकार से जो आपका बेटा चुंबक है ना, उसमें दो ध्रुव होना ही होना चाहिए। दोनों ध्रुवों के बीच जब तक आकर्षण होगा नहीं तब तक क्रियाकलाप आगे बढ़ेगा ही नहीं। अगर आप इसे ब्रेक भी कर देते हो, कहते हो कि नहीं एक चीज़ मैं हटा दूंगा, तो फिर से अपने आप बेटा भगवान ने ऐसा इसको बनाया है ना, तो फिर से वो अपने आप एन और एस बना लेगा, समझ रहे हो ना। तो फिर से इस प्रकार से अगर मैं पूरा दंड चुंबक लूँ, दंड चुंबक का आकृति कैसा होता है बेटा बता देना, आयताकार होता है, या एन पोल होता है बेटा, या साउथ पोल होता है। एन पोल से साउथ पोल तक बेटा बाहर की तरफ चुंबकीय बल रेखाएं जाती हैं, आपस में पैरेलल होती हैं, सबसे नज़दीक कहाँ पे होती हैं, पोल पे होती हैं। तो आकर्षण क्षमता इस वजह से सबसे ज़्यादा पोल पे होता है। उफ, मुँह दुखने लगा यार। अब देखो अंदर की तरफ साउथ से नॉर्थ की तरफ वो चलती हैं, अंदर की तरफ साउथ से नॉर्थ की तरफ चलती हैं, ये बात याद होना चाहिए। और बाहर की तरफ नॉर्थ से साउथ की तरफ चलती हैं बेटा। इसमें से आकर्षण जो क्षमता होता है उनका साउथ में अधिक होता है। क्यों आकर्षण क्षमता साउथ में अधिक होता है या फिर नॉर्थ में अधिक होता है, पोल पर क्यों अधिक होता है, तो बताओगे बेटा, क्योंकि जो चुंबकीय बल रेखाएं होती हैं वो अधिकतम पास हमको कहाँ पे देखने को मिलती हैं, पोल पर ही देखने को मिलती हैं, पोल पर ही देखने को मिलती हैं। इस वजह से पोल पर जो चुंबकी चुंबक का आकर्षण क्षमता बहुत अधिक होता है बेटा। सभी को क्लियर हो रहा है डाउट भाई? चलो आगे चलते हैं। विद्युत चुंबक का उपयोग क्या है भाई? विद्युत चुंबक का बताओ कहाँ उपयोग भाई? विद्युत चुंबक अगर ना होता तो आप शायद टेलीफोन नहीं कर पाते, किसी को टेलीफोन नहीं कर पाते, मोबाइल न बनता बेटा, बहुत सारी चीज़ें नहीं होती, मोबाइल नहीं बनता, स्पीकर मतलब कि एक तरह से मॉडर्न जनरेट मॉडर्न मतलब कि एक तरह से मॉडर्न जनरेशन नहीं आ पाता बेटा। तो मतलब इसका खोजा जाना उचित था ही, अगर ना होता तो अब खोज लिया जाता किसी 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 न किसी के द्वारा, साइंटिस्ट के द्वारा। समझ हो सकता आप ही में से कोई हो भाई, समझ रहे हो ना। तो ये चीज़ें थी जो कि सामने निकल कर आना ही आना था किसी दिन। तो चुंबक का जो उपयोग है टेलीग्राफ पे करते हैं, टेलीफोन यंत्रों में करते हैं, जैसे हमारे टेलीफोन, आपके टेलीफोन, हमारे कैमरे में, आपके कैमरे में बेटा। यहाँ तक कि मैं बता दूँ आपका जो जब इलेक्ट्रिसिटी जब चलती है बेटा तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स जनरेट होता है, तब जाकर उसमें देखते हो एक कॉयल होता है, जनरेटर आप मतलब कि आप देखे होगे मोटर बेटा, मोटर में एक कॉयल बना होता है, तांबे का अंदर एक तरह से लच्छा होता है, उसमें दो कॉयल होते हैं, एक कॉयल में करंट दिया जाता है, दूसरे कॉयल में अपने आप चुंबक के माध्यम से पहुंचता है बेटा, समझ रहे हो ना। आकर्षण क्षमता होती है इतनी उसकी कि वहाँ पे इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फोर्स जनरेट हो जाता है, ई एम एफ जिसे बोलते हैं, विद्युत वाहक बल, उसके द्वारा वो वहाँ पे चला जाता है, समझ रहे हो ना। इसी प्रकार से सारी चीज़ें होती है बेटा। विद्युत चुंबकीय बल, सॉरी विद्युत वाहक नहीं, विद्युत चुंबकीय बल।
दो आवेशित वस्तुओं में अब कब आकर्षण और कब प्रतिकर्षण होता है भाई? जब जब हमारा समान ध्रुव रहेगा तो प्रतिकर्षण होगा और जब असमान ध्रुव होगा तब आकर्षण होगा। इस तरह लिख देना, बस हो गया। आगे देख लो, आवेश का मात्रक क्या है भाई? आवेश का मात्रक कुलाम होता है। मैं आपको पूरा डिटेल बताता हूँ। आवेश दो प्रकार के होते हैं, माइनस होता है, प्लस होता है। तो बेटा आवेश यानी कि आवेश बराबर क्या होता है? एन इंटू ई होता है, फार्मूला याद रख लेना। ई क्या है? इलेक्ट्रॉन पे चार्ज है। इलेक्ट्रॉन पे चार्ज कितना होता है बता दोगे भाई? One point six seven into ten के पावर, गलत बता दिया क्या मैंने? कुछ गलत बताया बेटा? <coughs> गलत बताया करे तुरंत टोका करो। One point six seven into ten के पावर में बेटा क्या हो जाता है? One point six seven into ten के पावर माइनस नाइनटीन होता है बेटा, ये माइनस में होता है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है। ये चीज़ प्लस में कर देंगे तो प्रोटॉन पे हो जाएगा, न्यूट्रॉन पे जीरो होता है चार्ज बेटा, याद रख लेना। बेटा इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान कितना होता है? Nine point one into ten के पावर टेन के पावर बेटा कितना हो जाएगा? माइनस माइनस थर्टी वन, ये इलेक्ट्रॉन पे होता है बेटा। इलेक्ट्रॉन का वेट होता है। इलेक्ट्रॉन का वेट बेटा कितना कम होता है प्रोटॉन से बता दोगे? वन अपन अठारह सौ सैंतीसवां भाग होता है, मतलब इतना कम होता है, समझ रहे हैं ना? मतलब एक है अगर ना, एक है प्रोटॉन तो समझ लो एक बटे अठारह सौ सैंतीस क्या है इलेक्ट्रॉन, इतना ज़्यादा कम होता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ें थी। और प्रोटॉन पे जो हमारा बेटा एटॉमिक मतलब एक तरह से मास होता है प्रोटॉन का, वो कितना होता है? Six point six seven into ten के power six point six seven two, यह समझ लो six seven two into ten के power minus twenty seven K G, ये चीज़ याद रखना। और न्यूट्रॉन पे कितना होता है? Six point six seven five हो जाता है बेटा टू की जगह, और वही चीज़ होता है टेन के power minus twenty seven K G, है ना। इतनी बातें याद रखना, क्योंकि नाभिक में पाए जाते हैं प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन बेटा, और बाहर चक्कर करता है आपका इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये चीज़ें थी ना, हमने बता दिया, फार्मूला बता दिया, दोनों का मात्रक बता दिया, कुलाम होता है बेटा, याद रख लेना। एकांक आवेश किसे कहते हैं? मतलब एक आवेश एक सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित परस्पर एक न्यूटन का आकर्षण बल उत्पन्न करने करे तो प्रत्येक आवेश एकांक आवेश कहलाता है बेटा, ये चीज़ याद रख लेना। आगे जो विद्युत धारा किसे कहते हैं भाई? विद्युत धारा इक्वल टू क्या होता है? I equal to Q upon में टी। देखो आप ऐसे ही बता दोगे फार्मूला से, आपको रटना नहीं है। I equal to Q upon में टी। आवेश प्रवाह के दर को हम क्या कहते हैं बेटा? आवेश प्रवाह की दर को क्या कहते हैं? विद्युत धारा कहते हैं, बस लिख देना। Rate of change of charge is called with electric electric current, आराम से बता सकते हो। आवेश के प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं। इसका मात्रक जो होता है एम्पियर होता है बेटा। I equal to Q upon T इसका फार्मूला होता है। अगर इस तरह देखेंगे बेटा तो कुलाम अपान में सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट देखना भैया, अब यह देख लो आपका प्रैक्टिकल आ गया। प्लास्टिक के कंघे को ऊनी कपड़े से रगड़ के समझाइए भाई, कारण समझाइए, या आपके ऊपर मैं छोड़ देता हूँ, इसको मैंने ऊपर समझा रखा है ना, जो रेशम के एक तरह से क्लोथ मिले थे उस पर रगड़ना बेटा। विद्युत धारा कितने प्रकार की होती है? विद्युत धारा दो प्रकार की होती है, एक दिष्ट धारा मतलब कि बेटा दिष्ट धारा को क्या कहते हैं? डीसी कहते हैं, डायरेक्ट करंट कहते हैं। और एसी क्या होता है बेटा? प्रत्यावर्ती धारा होता है, अल्टरनेटिव करंट होता है। जो एसी होता है मेरे लाल ना, वो एसी इस प्रकार के चलता है, दोनों बोथ डायरेक्शन में चलता है। इस वजह से बेटा ये बहुत खतरनाक होता है ससुरा, जो घर में आता है इलेक्ट्रिसिटी ना बेटा, ये बहुत खतरनाक होता है। भले लगता होगा आपको अरे ससुरा मारा है लेकिन छोड़ दिया, भाई वो जान ले लेगा तब छोड़ता है। कभी कभी बहुत हाई पावर आते हैं ना तो एक ही झटके में तो जान ले लेता है, पटक पटक देता है बेटा उठा उठा के।
तो आप तो बच गए ना, पता चला जैसे झटका पीछे भी वही इलेक्ट्रिसिटी है तो आगे की तरफ झटकेगा, आगे पीछे आगे पीछे कर करके आपका जान कर ले, जान को पूरा दम सुस्त कर देगा। जब तक ब्लड रहेगा तब तक आप आगे पीछे आगे पीछे होते रहोगे। लेकिन जो डायरेक्ट करंट होता है मेरे लाल ना, डायरेक्ट करंट जैसे बैटरी में स्टोर हुआ है, कभी कभी आप सुनते हो कि इन्वर्टर पकड़ लिया छोड़ ही नहीं रहा है, तो क्योंकि वो डायरेक्ट करंट होता है मेरे लाल। जो आप वेल्डिंग कराते हो, जो आप मोबाइल चार्ज करते हो, वो डायरेक्ट करंट से चार्ज होता है। अभी मत बोलना सर घर में डायरेक्ट करंट तो आता ही नहीं है। बेटा जो आप चार्जर देखते हो, जो आप एक तरह से लगाते हो चार्जर ना, वह खुद एसी करंट को ना डीसी में बदल कर आपके चार्जर को चार्ज करता है, मतलब मोबाइल को, मोबाइल को बैटरी को चार्ज करता है, समझ गए ना। यह चीज़ें होती हैं। चलिए अब हम कल आते हैं, कल ठीक है ना, अब एक दो दिन आ जाएगा एक्स्ट्रा, कोई दिक्कत नहीं है। आपको समझाने का मेरा थोड़ा सा भाई मन करता है, ऐसे नहीं जाने का मन करता है ना। तो चलिए कल आते हैं नेक्स्ट पार्ट लेकर इसका। आज यह तीसरा पार्ट है बेटा, इसके बाद दो पार्ट और आएगा, दो पार्ट में आपका साइंस खत्म, फिर मैं इंग्लिश शुरू करूंगा। धन्यवाद आपका। जब तक आपका एग्जाम होगा मैं पूरा गारंटी कहता हूँ बेटा आपके सारे सिलेबस खत्म हो चुके होंगे। कौन कौन से चार की जिम्मेदारी मैंने लिया है, कौन कौन सा मैथ खत्म कर दिया पूरा, प्रीवियस ईयर पेपर वगैरह सब कुछ करा कर। अब साइंस की जिम्मेदारी बेटा, साइंस लिया हूँ और उसको भी देख लीजिए पूरा अच्छे से आप। दो पार्ट और आएगा आज के बाद। इसके बाद बेटा इंग्लिश का लूँगा, मात्र दो तीन पार्ट में ख़त्म करूँगा। इंग्लिश का पूरा एक ही दिन खत्म कर लूँगा, चाहे मेरा गला ही क्यों ना फट जाए। इसके बाद बेटा आप सामाजिक अध्ययन लेंगे, लास्ट में सामाजिक अध्ययन लेंगे, कम से कम चार पाँच पार्ट में उसको ख़त्म करेंगे। एग्जाम तक आप जितना पढ़ाया जा रहा है उतना पढ़ लेंगे तो कभी भविष्य में मेरे द्वारा पढ़ाए गए इन चारों सब्जेक्ट में कभी बैक नहीं लगेगा। और आगे आपको यूपी टेट के पूरे लेक्चर इसमें मिलेंगे बेटा, इस प्लेटफॉर्म पे सुपर टेट के सभी लेक्चर मिलेंगे। डेली चल रहे हैं, बस आपका दायित्व यह होना चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को मैं कलेक्ट करके जोड़ूँ। धन्यवाद मेरे लाल।